दो सौ पच्चीस का वर्गमूल कैसे निकालें? वर्गमूल को लिखते हैं अपना अंडरूट के द्वारा। यहाँ पर हम मेथड काम में लेने वाले हैं आपका अभाज्य गुणनखंड विधि। करना क्या है, बिल्कुल सिंपल है। दी गई संख्या के अभाज्य गुणनखंड करने हैं। अभाज्य गुणनखंड करने के लिए क्या चाहिए हमने? अभाज्य संख्या दो, तीन, पाँच, सात, एक से लेकर दस तक की अभाज्य संख्या। दो से कौन सी संख्या विभाज्य होती है? देखिए मैं आपको कुछ नियम बता देता हूँ, उससे द्वारा आप कैलकुलेशन कई गुना फास्ट हो जाएगी। यदि किसी संख्या की इकाई अंक क्या हो, जीरो, दो, चार, छः, आठ, इनमें से कोई हो तो वह संख्या आपकी दो से विभाज्य रहती है। तो इसका इकाई अंक देखो कितना है, पाँच। क्या इनमें से है? नहीं है, मतलब ये दो से विभाज्य नहीं है। तीन का तो ये तीन से विभाज्य है। जैसे हम इसमें तीन का भाग देते हैं तो सात थ्री इक्कीस माइनस किया एक आ गया, पाँच को यहाँ ले आया, पाँच थ्री पंद्रह माइनस किया जीरो आ गया। कितनी बार गया भाग आपका? पिचहत्तर बार। फिर पिचहत्तर में तीन का भाग जा रहा है आपका दो बार, कितना छः आ गया, माइनस किया एक आ गया, पाँच को यहाँ ले आए, पाँच थ्री पंद्रह माइनस किया जीरो आ गया। कितनी बार गया भाग आपका तीन का? पच्चीस बार। फिर पच्चीस में तीन का भाग देखकर देखा तो ये आपका तीन से विभाज्य नहीं है, आगे गए पाँच के पास, पाँच से विभाज्य। कितनी बार? पाँच बार। पाँच में पाँच का भाग दिया। विभाज्य का मतलब क्या है? डिविजिबल का मतलब क्या है? आपका कंप्लीट डिवाइड होना चाहिए, यानी पूरे का पूरा भाग जाना चाहिए। जब हम भाग कर रहे हैं तो सेंसफुल जीरो आ रहा है, आपने देखा होगा, तो उसको क्या कहते हैं? विभाज्य कहते हैं। यदि सेंसफुल जीरो नहीं आ रहा है, कोई भी संख्या आ रही है एक दो चार पाँच जो भी, तो आपका विभाज्य नहीं। विभाज्य नहीं है तो हम संख्या को लेकर नहीं आगे बढ़ जाएंगे। जैसे हम तीन का भाग पच्चीस में दें तो आपके पास सेंसफुल आएगा, एक सेंसफुल आएगा, इसका मतलब पच्चीस आपका तीन से विभाज्य नहीं है। पाँच का भाग पच्चीस में दें सेंसफुल जीरो आ रहा है, मतलब पाँच आपका पाँच से है जो पच्चीस विभाज्य है। ये आपके इसके गुणनखंड आ गए। प्रत्येक जोड़े में से एक बार इसको यहाँ लिखना है, समान संख्या का जोड़ा बनाना है और उसमें से एक एक बार संख्या को लेना है। गुणा किया कितना आ गया? पंद्रह। तो दो सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है? पंद्रह होता है।